इकाई एक, तुलनात्मक साहित्य की अवधारणा। इकाई की रूपरेखा, एक दशमलव एक प्रस्तावना, एक दशमलव दो पाठ का उद्देश्य, एक दशमलव तीन तुलनात्मक साहित्य की अवधारणा, एक दशमलव तीन दशमलव एक तुलनात्मक साहित्य परिभाषा, एक दशमलव तीन दशमलव दो तुलनात्मक साहित्य स्वरूप, एक दशमलव चार तुलनात्मक साहित्य का इतिहास, एक दशमलव पाँच तुलनात्मक साहित्य की विशेषता और महत्व, एक दशमलव छह तुलनात्मक साहित्य सांस्कृतिक कार्य, एक दशमलव सात सारांश, एक दशमलव आठ शब्दावली, एक दशमलव नौ अभ्यास प्रश्नों के उत्तर, एक दशमलव दस संदर्भ ग्रंथ सूची, एक दशमलव ग्यारह सहायक और उपयोगी पाठ्य सामग्री, एक दशमलव बारह निबंधात्मक प्रश्न। पृष्ठ दो। एक दशमलव एक प्रस्तावना। तुलनात्मक पद्धति साहित्य और अकादमिक जगत की बहुप्रचलित पद्धति है। तुलनात्मक पद्धति के कारण साहित्य के अंतर जगत और साहित्य जगत दोनों का विस्तार होता है। तुलनात्मक साहित्य की अवधारणा पर लिखते हुए डॉक्टर इंद्रनाथ चौधरी ने लिखा है, तुलनात्मक साहित्य अंग्रेजी के कंपैरेटिव लिटरेचर का हिंदी अनुवाद है। एक स्वतंत्र विद्या शाखा के रूप में विदेश के विभिन्न विश्वविद्यालयों में इसे अध्ययन अध्यापन के कार्य को आजकल विशेष महत्व दिया जा रहा है। तुलनात्मक साहित्य का सर्वप्रथम प्रयोग मैथ्यू आर्नोल्ड ने सन 1848 में अपने एक पत्र में सबसे पहले किया था। वस्तुतः तुलनात्मक साहित्य में दो देश, दो भाषा या दो रचनाकारों की कृतियों को एक दूसरे के सापेक्ष रखकर देखा जाता है। तुलनात्मक पद्धति का मूल उद्देश्य सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में एक दूसरे को रखकर नई अर्थवत्ता की तलाश करना होता है। इस ढंग से तुलनात्मक पद्धति साधन है, साध्य नहीं। हेनरी एच एच रेमार्क ने भी तुलनात्मक साहित्य की विशेषताओं को स्पष्ट किया है। उनके अनुसार साहित्य की विशेषताओं को स्पष्ट करके उनके अनुसार एकक राष्ट्रों की परिधि से परे दूसरे राष्ट्रों के साहित्य के साथ तुलनात्मक अध्ययन है तथा यह अध्ययन कला, इतिहास, समाज विज्ञान, धर्मशास्त्र आदि ज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों के आपसी संबंधों का ज्ञान है। रेमार्क ने दो राष्ट्रों के संदर्भ में तुलनात्मक साहित्य की उपयोगिता निर्धारित की है, किंतु ये एक राष्ट्र दो भाषा या एक ही भाषा के दो कवियों या लेखकों पर भी लागू हो सकती है। व्यापक रूप से दो विधाओं की कृतियों के वर्गीकरण को भी इसमें समेट लिया जाता है। तुलनात्मक साहित्य के इतिहास के संदर्भ में यदि हम बात करें तो एक अनुशासन के रूप में इसका विकास पश्चिम में आधुनिक काल में हुआ। हालाँकि ये साहित्यिक प्रवृत्ति प्राचीन काल से ही मिलनी शुरू हो जाती है। एक दशमलव तीन तुलनात्मक साहित्य की अवधारणा। एक दशमलव तीन दशमलव एक तुलनात्मक साहित्य परिभाषा। ज्ञान के अन्य अनुशासनों के समान तुलनात्मक साहित्य की भी क्या कोई मुकम्मल परिभाषा दी जा सकती है?
हर व्यक्ति अध्येता अपनी दृष्टि को परिभाषा में जोड़ देता है, इसीलिए हर परिभाषाएँ भिन्न भिन्न स्वरूप को प्राप्त हो जाती हैं। यहाँ हम भारतीय और पाश्चात्य कुछ प्रमुख विद्वानों की परिभाषाओं के संदर्भ में तुलनात्मक साहित्य को समझने का प्रयास करेंगे। क्लाइव स्कॉट के अनुसार तुलनात्मक साहित्य में विभिन्न भाषाओं में लिखित साहित्यों अथवा उनके संक्षिप्त घटकों की साहित्यिक तुलना होती है और यही उसकी आधार तत्व है। इस परिभाषा के अनुसार साहित्यिक प्रतिमानों के आधार पर साहित्य की तुलना की जाती है। रेमॉक ने तुलनात्मकता को वो सांश्लेषिक दृष्टि बताया है, जिसके द्वारा भौगोलिक एवं जातीय स्तर पर साहित्य का अनुसंधानात्मक विश्लेषण संभव हो पाता है। इस परिभाषा में दो विभिन्न संस्कृतियों के स्तर पर संस्कृति दूसरे से किस प्रकार भिन्न है और उसके कारण क्या है। इसी प्रकार एक परिभाषा प्रोफेसर लेन कपूर की है। उनके अनुसार तुलनात्मक साहित्य साहित्य की तुलनात्मक अध्ययन की पंक्ति अभिव्यक्ति है। ये परिभाषा भी अपर्याप्त व अधूरी है, क्योंकि इससे ये स्पष्ट नहीं होता कि तुलना किस रूप में और किन के बीच साहित्य की तुलना के मापदंड क्या होंगे, ये भी स्पष्ट नहीं है। हालाँकि एक परिभाषा में ये संभव भी नहीं है। सैद्धांतिक रूप से तुलनात्मक साहित्य के कुछ मापदंड हैं, जैसे एक ही परिभाषा में एक ही भाषा में लिखित दो कवियों या लेखकों की तुलना एक ही संस्कृति की दो भाषाओं के साहित्य की तुलना या दो संस्कृतियों की दो भाषाओं के लिए उपयोगी है। डॉक्टर इंद्रनाथ चौधरी ने अपनी पुस्तक तुलनात्मक साहित्य भारतीय परिप्रेक्ष्य में उलरीच वाइंस्टाइन की पुस्तक का संदर्भ किया है, जिसमें तुलनात्मक साहित्य की परिभाषाओं को दो वर्गों में बांटा गया है। क वर्ग में पॉल वा टिघेम, ज्यां मारी कारे तथा मारियोस फ्रांसवास गुइयार्द जैसे विद्वान हैं। इस वर्ग की परिभाषाओं के अनुसार तुलनात्मक साहित्य को सौंदर्यमूलक प्रतिमानों के आधार पर नहीं बल्कि ऐतिहासिक अनुशासन के रूप में देखने का प्रयास किया गया है। ख वर्ग में रेने वेलेक, रेमॉक, ऑस्टिल वॉरेन तथा प्रावर जैसे विद्वान हैं, जिन्होंने तुलनात्मक साहित्य के अध्ययन को ऐतिहासिक अनुशासनों से इतर काव्यशास्त्रीय या सौंदर्यशास्त्रीय प्रतिमानों के आधार पर देखने की पहल की है। एक दशमलव तीन दशमलव दो तुलनात्मक साहित्य स्वरूप। तुलनात्मक साहित्य से संबंधित परिभाषाओं का आपने अध्ययन किया। परिभाषाओं की परंपरा के क्रम में आपने देखा कि तुलनात्मक साहित्य में विभिन्न भाषा एवं संस्कृति को ऐतिहासिक एवं साहित्यिक प्रतिमानों के आधार पर जांचा जाता है और उस बहाने दो भाषा संस्कृति का अध्ययन किया जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि तुलनात्मक साहित्य की निम्न स्थितियाँ प्रकट होती हैं। तुलनात्मक साहित्य एक एक ही भाषा के अंतर्गत तुलनात्मक अध्ययन, दो दो भाषा के अंतर्गत तुलनात्मक अध्ययन, एक संस्कृति, तीन दो भाषा के अंतर्गत तुलनात्मक अध्ययन, दो संस्कृति एक भाषा परिवार, चार दो भाषा के अंतर्गत तुलनात्मक अध्ययन, दो संस्कृति दो भाषा परिवार। पृष्ठ चार।
इसी प्रकार तुलनात्मक साहित्य की परिभाषाओं को दो वर्गों में रिक्त विभक्त किया गया है। तुलनात्मक साहित्य का ऐतिहासिक अनुशासन, पाल वॉ टिंघेम ज्या मारी कारे, मारियोस फ्रांसवास गुयार्द, ख सौंदर्य शास्त्रीय अनुशासन में रेने वेलेक, रेमॉक, ऑस्टिन वॉरेन प्रावर। तुलनात्मक साहित्य की अवधारणा और स्वरूप पर भ्रम इस कारण भी है क्योंकि एक अनुशासन के रूप में यह अपेक्षाकृत नया है और स्पष्ट रूप से इस पर कोई स्पष्ट राय नहीं बन पाई है। मोटे रूप में साहित्यिक बिंदु समस्या को वैज्ञानिक और विश्लेषणात्मक ढंग से विश्लेषित किया जाता है। रेविनाक ने तुलनात्मक साहित्य पर टिप्पणी करते हुए लिखा है कि विभिन्न साहित्यों के अन्याय प्रभाव से युक्त शोध ही तुलनात्मक साहित्य है। ये क्षेत्रीय भाषाओं से लेकर अंतर्राष्ट्रीय भाषा तक अपना स्वरूप ग्रहण कर चुका है। डॉक्टर इंद्रनाथ चौधरी ने तुलनात्मक साहित्य के स्वरूप पर विचार करते हुए इसके प्रमुख क्षेत्र निर्धारित किए हैं। एक, काव्यशास्त्र या साहित्य में काव्यशास्त्रीय सौंदर्य मूलक मूल्यों का प्रयोग और उनका कलापरक विश्लेषण। दो, इसमें साहित्यिक आंदोलनों का अध्ययन एवं उनकी मनोवैज्ञानिक, बौद्धिक एवं शैली वैज्ञानिक प्रवृत्तियों का अध्ययन। तीन, साहित्य में अभिव्यक्ति, व्यक्तित्व या अमूर्त विचारों के विभिन्न रूपांतरों की विभिन्न दृष्टियों से प्रयोग एवं विश्लेषण। चार, काव्य रूपों का अध्ययन। पाँच, साहित्यिक संबंधों का अध्ययन। अभ्यास प्रश्न एक, क, सही और गलत में उत्तर दीजिए। एक, तुलनात्मक साहित्य अंग्रेजी के कंपैरेटिव लिटरेचर का हिंदी अनुवाद है। सत्य। दो, तुलनात्मक साहित्य का सर्वप्रथम प्रयोग मैथ्यू आर्नोल्ड ने किया। सत्य। तीन, तुलनात्मक साहित्य का मूल उद्देश्य दो रचनाकारों की तुलना करना है। असत्य। चार, क्लाइव स्कॉट के अनुसार तुलनात्मक साहित्य में विभिन्न भाषाओं में लिखित साहित्यों अथवा उनके संक्षिप्त घटकों की तुलना होती है। सत्य। पाँच, तुलनात्मक साहित्य भारतीय परिप्रेक्ष्य पुस्तक के लेखक इंद्रनाथ चौधरी हैं। सत्य। ख, टिप्पणी कीजिए। एक, तुलनात्मक साहित्य की परिभाषा और दो, तुलनात्मक साहित्य के क्षेत्र। पृष्ठ पाँच। एक दशमलव चार, तुलनात्मक साहित्य का इतिहास। तुलनात्मक साहित्य के इतिहास के प्रश्न पर यह समझना उचित होगा कि सभी देशों में इसका विकास अलग अलग समय तथा भिन्न भिन्न परिस्थिति में हुआ है। यहाँ हम प्रमुख रूप से भारतीय साहित्य के संदर्भ में तुलनात्मक साहित्य के इतिहास की रूपरेखा प्रस्तुत करने का प्रयास करेंगे। तुलनात्मक साहित्य की अवधारणा और विश्व साहित्य की अवधारणा का निकट ही का संबंध है। इसे इस प्रकार भी समझ सकते हैं कि गेट के वर्ल्ड लिटरेचर की परिकल्पना के बाद ही तुलनात्मक साहित्य और विश्व साहित्य में भेद है।
रेमार्क ने दोनों अनुशासनों का भेद स्पष्ट करते हुए लिखा है, तुलनात्मक साहित्य के लिए किसी भी साहित्य कृति, लेखक, प्रवृत्ति या थीम अथवा ज्ञान के दूसरे क्षेत्रों के साथ वास्तविक तुलना आवश्यक है। मगर इसके विपरीत विश्व साहित्य के अंतर्गत शेक्सपियर, बाल्ज़ाक, रविंद्रनाथ टैगोर जैसे लेखकों की कृतियों को शामिल कर लेते हैं। कहने का अर्थ यह है कि विश्व साहित्य और तुलनात्मक साहित्य में साम्यता होते हुए भी दोनों में पर्याप्त अंतर है। हालाँकि रविंद्रनाथ टैगोर ने 1907 में तुलनात्मक साहित्य के लिए विश्व साहित्य शब्द का ही प्रयोग किया था। उनके तर्क के अनुसार प्रत्येक कृति को उसकी संपूर्ण इकाई में देखना चाहिए, क्योंकि संपूर्ण इकाई या मनुष्य की शाश्वत सृजनशीलता की पहचान विश्व साहित्य के द्वारा ही हो सकती है। जहाँ तक भारतीय तुलनात्मक साहित्य का प्रश्न है, उसका विकास सत्रहवीं अठारहवीं सदी में विशेष तौर पर हुआ। मैक्स मूलर व विलियम जोन्स जैसे विद्वानों ने भारतीय साहित्य का अनुवाद यूरोपीय भाषाओं में किया, जिससे तुलनात्मक साहित्य की प्रवृत्ति को बल मिला। सन सत्रह सौ तिरपन में रॉबर्ट लाउथ ने ऑक्सफोर्ड लेक्चर्स ऑफ़ पोइट्री में हिब्रू कविता के साथ यूनानी साहित्य की प्रवृत्ति को बल मिला। उन्नीसवीं शताब्दी तक तुलनात्मक साहित्य की प्रवृत्ति जो बल मिलने लगा था, माइकल मधुसूदन दत्त ने Valmiki, Vyas, Kalidas, Homer, Virgil, Dante, Tasso, Milton जैसे साहित्यकारों की एक दूसरे के समानांतर रखकर देखा है। अपने एक पत्र में उन्होंने लिखा था कि यूरोपीय नाटक यथार्थ उदात्त आवेग तथा वीरता को लेकर चलते हैं तो भारतीय नाटक प्रेम और कोमलता लिए हुए हैं। यह अपने ढंग का पहला भारतीय प्रयास था। हालाँकि माइकल ने इसे कोई सैद्धांतिक स्वरूप नहीं प्रदान किया, लेकिन परंपरा की दृष्टि से उन्होंने एक प्रवर्तन अवश्य किया है। इसी क्रम में सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी, Charles E Grover, the folk songs of southern India, अठारह सौ इकहत्तर, तमिल साहित्य के साथ कन्नड़, तेलुगु, मलयालम तथा कूर्ग भाषाओं के गीतों का तुलनात्मक अध्ययन। जी you pope, कुरल के अनुवाद, तमिल कविता व यूनानी कविता का अंतर, Priya Ranjan Sen, influence of western literature in the development of Bengali novel, 1932 में बंकिम चंद्र चटर्जी ने शकुंतला, मिरांडा तथा डेस्डेमोना शीर्षक एक निबंध लिखा। बंकिम ने एक ओर जहाँ शेक्सपियर व कालिदास की तुलना की, वहीं दूसरी ओर बायरन शैली की कविताओं की तुलना वैदिक गीतों से। बंकिम चंद्र चटर्जी ने इसी क्रम में भवभूति और शेक्सपियर की तथा कुमार संभव तथा पैराडाइज लॉस्ट की तुलना की। इसी क्रम में आगे चलकर वॉरेन हेस्टिंग्स ने गीता व ईसाई मुक्ति भावना की तुलना की। उसने गीता व इलियड, ओडिसी तथा पैराडाइज लॉस्ट की भी तुलना की। इसी संदर्भ में रॉबर्ट कॉल्डवेल तथा जॉन ब्रीम्स ने पुस्तक लिखकर इस संदर्भ को व्यवस्थित करने का कार्य किया। पृष्ठ छह।
उन्नीसवीं शताब्दी के प्रमुख कार्यों को हम इस प्रकार देख सकते हैं। Albrecht Bauer, the history of Indian literature अठारह सौ बावन, संस्कृत नाटक और यूनानी नाटक की तुलना। Max Muller, a history of ancient Sanskrit literature अठारह सौ उनसठ, संस्कृत और यूनानी साहित्य का तुलनात्मक अध्ययन। Albert Schweitzer, Indian thought and its development, भारतीय आर्य और ईरानी यूरोपीय संस्कृति का तुलनात्मक अध्ययन। A B Keith, the Sanskrit drama 1924, Kalidas व संस्कृत नाटककारों की तुलना यूरोपीय नाटक एवं नाट्यकारों में। एक दशमलव पाँच, तुलनात्मक साहित्य की विशेषता और महत्व। तुलनात्मक साहित्य के महत्व को आधुनिक युग में सभी देशों में स्वीकार कर लिया गया है, क्योंकि तुलनात्मक साहित्य आधुनिक सभ्यता का प्रमुख विमर्श बन गया है। तुलनात्मक साहित्य या तुलनात्मक पद्धति आज की एक प्रमुख साहित्यिक पद्धति है, जिसके माध्यम से दो भाषा संस्कृति की अंतर्निहित विशेषताओं को एक दूसरे की सापेक्षता में रखकर विश्लेषित किया जाता है। इस प्रकार इस पद्धति के माध्यम से साहित्यिक कृतियों को परखने के सूत्र तलाशे जाते हैं। तुलनात्मक साहित्य की विशेषता से पूर्व हमें ये समझना भी आवश्यक है कि तुलनात्मक साहित्य के लेखक के लिए अनिवार्य धर्म क्या है। आजकल व्यवसायीकरण के दबाव में प्रायः लेखक तुलनात्मक आलोचना में प्रवृत्त हो जाते हैं। इस प्रकार से ये तुलनात्मक साहित्य की गंभीरता को देखते हुए बहुत हल्का प्रयासी कहा जा सकता है। तुलनात्मक करने के लिए लेखक को केवल दो भाषा ही आनी अनिवार्य नहीं है, वरन उन भाषाओं के व्याकरण, अर्थ, संस्कार व उस क्षेत्र की संस्कृति को जानना भी आवश्यक है। अतः तुलनात्मक साहित्य की आवश्यकता उसी समाज में उत्पन्न होती है जब वो समाज इसे साहित्यिक, साभ्यतिक व सांस्कृतिक संकट में हो, जब लेखक को लगे कि उससे इस कार्य से साहित्य संस्कृति की समझ में आवश्यक परिवर्तन आ जाएगा। पृष्ठ सात। तुलनात्मक साहित्य का महत्व दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। राजनीतिक विस्तार के लिए अनुवाद कार्य को छोड़ दिया जाए तो भी तुलनात्मक साहित्य का महत्व कई दृष्टियों से महत्वपूर्ण है। तुलनात्मक साहित्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य साहित्य के विस्तार की दृष्टि से है। एक साहित्य एक विशेष प्रकार की ऊर्जा व लोकरंग से निर्मित होता है। दूसरे देश के साहित्य का परिवेश उस पर विचारात्मक एवं संवेदनागत प्रभाव डालता है। इस ढंग से तुलनात्मक साहित्य का प्राथमिक कार्य साहित्यिक विस्तार का परिवेश निर्मित करना है। तुलनात्मक साहित्य के माध्यम से साहित्यिक प्रतिमानों के विस्तार को गति मिलती है। आज हम यूनानी साहित्य व अरस्तु के नाट्य विवेचन के बाद नाटक की विशेषताओं के नए प्रतिमान आ चुके हैं। साहित्य का एक महत्वपूर्ण कार्य चूँकि सभ्यता का प्रसार करना है तो तुलनात्मक साहित्य उसमें हमारी सहायता व मदद करता है। सभ्यता विस्तार के बाद तुलनात्मक साहित्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य सांस्कृतिक विस्तार लाना है। दो भाषा, दो परिवेश, दो प्रकार का साहित्य अपनी संस्कृति में वैविध्य लिए हुए होते हैं। अतः दोनों को उनकी सापेक्षता में ग्रहण कर एक दूसरे को समझने की दृष्टि का विस्तार किया जाता है।
एक दशमलव छह, तुलनात्मक कार्य, सांस्कृतिक कर्म। तुलनात्मक साहित्य के महत्व व लोकप्रियता का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण मनुष्य के सांस्कृतिक विस्तार की आकांक्षा है। दिन प्रतिदिन हमारा भौतिक विस्तार होता जा रहा है।